आज सुबह से ही ट्विटर पर बॉलीवुड एक्ट्रेस Radhika Apte को बॉयकॉट करने को लेकर ट्रेंड चल रहा है। मगर चौंकाने वाली बात यह है कि ना ही Radhika Apte की कोई फिल्म रिलीज हुई है और ना ही किसी प्रोजेक्ट को लेकर वो चर्चा में लग रही है। Radhika Apte को बॉयकॉट करने की मांग कुछ और ही वजह से हो रही है। Radhika Apte को सोशल मीडिया पर ट्रोल किया जा रहा है। उन पर भारतीय कल्चर को खराब करने का भी आरोप लग रहा है। एक यूजर ने लिखा है कि बॉलीवुड हमेशा प्राचीन धर्म और भारत की सभ्यता को टारगेट करता है। आखिरकार Radhika Apte को बॉयकॉट करने की मांग क्यों उठ रही है? चलिए आपको बताते हैं कि पूरा मामला क्या है। दरअसल Radhika Apte की फिल्म parched के एक ऐसे स्क्रीनशॉट शेयर किए जा रहे हैं जो काफी आपत्तिजनक है। इस पिक्चर में Radhika Apte न्यूड है और वो किस कर रही हैं। इन्हें शेयर कर यूजर एक्ट्रेस पर धार्मिक भावना को आहत पहुंचाने का आरोप लगा रहे हैं। Radhika Apte पर अश्लीलता फैलाने का आरोप लगाते हुए सोशल मीडिया पर लोग उनको जमकर खरी खोटी सुना रहे हैं। यहां तक कि राज कुंद्रा अश्लील फिल्म मामले में उनका नाम भी लेते हुए कहा जा रहा है कि कानून सबके लिए बराबर है। यहाँ देखिए किस तरह के आरोप लगाकर सोशल मीडिया पर Radhika Apte को लोग ट्रोल कर रहे हैं और उन्हें बॉयकॉट करने की मांग कर रहे हैं। आपको बता दें कि फिल्म parched में राधिका ने न्यूड सीन दिया था। इसके अलावा भी उन्होंने कई प्रोजेक्ट्स में बोल्ड सीन दिए हैं। Radhika Apte हमेशा से ही अपने बोल्ड अंदाज और अपने कैरेक्टर्स के साथ एक्सपेरिमेंट करने के लिए जानी जाती हैं। वहीं अगर वर्क फ्रंट की बात करें तो Radhika Apte को आखिरी बार फिल्म रात अकेली में देखा गया था। इस फिल्म में राधिका के साथ नवाजुद्दीन सिद्दीकी लीड रोल में थे। फिल्म को काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिला था। वहीं अब जल्द ही Radhika Apte को आप Monica oh my darling film में देखेंगे। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। इस पूरे मुद्दे पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही एंटरटेनमेंट से जुड़ी हर अपडेट के लिए LokmatHindi के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप हमारा ये वीडियो फेसबुक में देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें।